नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों शुरुआत करते हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन से। वो जिस तरीके का रहा उस पर बहुत कुछ चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आने वाला टाइम किस तरीके का हम देख रहे हैं। यहाँ हमने देखा मार्केट की जो ओपनिंग हुई थी और ओपनिंग से ही मार्केट में आ, सिर्फ ये था कि प्राइसेस पॉजिटिव ओपन हुए थे और उसके बाद मार्केट ने एक सेलिंग प्रेशर जो था वो कंटिन्यू रखा था। प्राइसेस जो थे वो धीरे धीरे कंटिन्यूएशन में कहीं पर भी आ, कोई रिकवरी, कोई बहुत मेजर रिकवरी देखने को नहीं मिली इंट्राडे में और मार्केट जो था वो एक फ्री फॉल, एक डाउन ट्रेंड को लेके कंटिन्यू था। प्राइसेस बिल्कुल नीचे आ चुके थे। एक लो प्राइस इसने टच किया 48,530 का। वहाँ से मार्केट ने एक थोड़ी सी रिकवरी तो दिखाई, पर वो रिकवरी सिर्फ ऐसी थी कि मार्केट ने एक बहुत छोटी सी रिकवरी के साथ मार्केट ने अपने आप को होल्ड करके रखा ऊपर के प्राइसेस पे, मतलब अपने जो लोएस्ट लेवल है उसके ऊपर के प्राइसेस पे, और वहीं कहीं मार्केट क्लोज हो गया। आज जिस तरीके का हम ट्रेंड देख रहे हैं, एक फ्लैट टू निगेटिव ओपनिंग हुई है और मार्केट अभी यहीं पर ट्रेड कर रहा है। करंट प्राइस है 48,650। आगे का कैसा रहेगा उसको लेके अभी हम बात करते हैं। एक चीज़ काफ़ी क्लियर थी कल कि मार्केट ने जिस तरीके का एक डाउन ट्रेंड दिखाया है उसमें बहुत सारे सपोर्ट लेवल थे जो मार्केट ने ब्रेक कर दिए हैं और कई सारे सपोर्ट लेवल ऐसे थे जो मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन इस तरीके का दिया कि मार्केट में आने वाले टाइम में एक डाउन ट्रेंड जो है वो कंटिन्यू रह सकता है। पर फिर भी हम यहाँ MCX पर एक लेवल्स को ज़रूर ध्यान में रखेंगे कि कौन-कौन से लेवल्स फिर भी वो हो सकते हैं जो मार्केट में इंट्राडे में कोई स्ट्रेंथ दिखाएंगे, वीकनेस दिखाएंगे और पोजिशनल कौन से हमारे सपोर्ट लेवल हैं और रेजिस्टेंस लेवल हैं। थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर हम देख रहे हैं मार्केट में एक इस तरीके का ट्रेंड, प्राइस नीचे थोड़ा सा, फिर ऊपर, फिर यहाँ से एक करेक्शन जो स्टार्ट हुई, एक स्ट्रेट डाउन ट्रेंड था। मार्केट ने हज़ार पॉइंट से ज़्यादा की एक करेक्शन दिखाई और वहाँ से फिर मार्केट अभी उन्हीं लेवल्स पे कहीं ना कहीं होल्ड हुआ नज़र आ रहा है। बहुत सारे ट्रेडर्स ऐसे टाइम पर वो लोग फंस जाते हैं जो एक गिरते हुए मार्केट में बाइंग करते हैं और बढ़ते हुए मार्केट में सेलिंग करते हैं। देखिए यहाँ पर एक ही दिन उनका इस तरीके का चला जाता है कि जिन्होंने यहाँ ख़रीदा होगा, यहाँ ख़रीदा होगा, यहाँ ख़रीदा होगा, यहाँ यहाँ ख़रीदा होगा, किसी को पूरे दिन भी प्रॉफिट नहीं मिल पाया।
और इसमें से बहुत सारे ट्रेडर्स ऐसे होंगे जो अपनी पोजीशन को अगर नेक्स्ट डे के लिए कैरी कर चुके होंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम वहाँ पर आती है कि पहली चीज़ कि आपने अगेंस्ट जाकर मार्केट में अपने एंट्री ली है, दूसरी चीज़ कि आपने उसे होल्ड कर लिया। फिर एक कन्फ्यूजन स्टार्ट होता है जो आपके लिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है कि अब मार्केट अगर नीचे जाता जाएगा तो आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है, और अगर रिकवरी आती है तो क्या आपके लेवल के ऊपर आ पाएगा मार्केट, वहाँ पर एक क्वेश्चन आता है। तो इसलिए थोड़ा सा हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। पहली चीज़ के लॉस में पोजीशन बहुत ही स्पेसिफिक रीज़न से और बहुत ही स्पेसिफिक टाइम पे, मतलब मार्केट की कंडीशन को देखते हुए हमें होल्ड करना चाहिए। दूसरा कि अगर मार्केट बिल्कुल अगेंस्ट जा रहा है तो कोई रीज़न नहीं होता, कोई कैलकुलेशन नहीं होती, आपको एग्जिट करना ही चाहिए। ठीक है, अभी मार्केट बिल्कुल अपने एक लोएस्ट लेवल पे ट्रेड कर रहा है जो इसने कल बनाया था, वहीं के आसपास है। देखते हैं अभी आगे कैसा रहता है कैसा नहीं। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ हम देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है मार्केट में। एक कंसोलिडेशन, प्राइसेस ऊपर, वहाँ से नीचे, फिर एक स्ट्रेंथ, फिर प्राइसेस यहाँ कंसोलिडेट हुए, यहाँ से एक स्ट्रेट डाउनवर्ड ट्रेंड नज़र आया जिसमें मार्केट अब थोड़ा सा कंसोलिडेट होता हुआ नज़र आ रहा है। डाउन साइड में हमारे कुछ लेवल्स थे जिसमें एक लेवल हमारा यहाँ भी था 49070। इस प्राइस के ब्रेक करते ही मार्केट ने करीब 600 पॉइंट तक का एक डाउन साइड दिखाई और प्राइसेस अभी यहाँ पर कंसोलिडेट हो रहे हैं। ऊपर में एक एक चीज़ हम ऑब्जर्व कर रहे थे कि अब मार्केट में कोई भी अगर स्ट्रेंथ बनी रहती है, मतलब प्राइसेस अगर होल्ड हुए भी रहते हैं तो वो जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा टाइम के लिए सस्टेन नहीं करेगी। तो वही बिल्कुल हुआ, मार्केट ने एक इस रेंज को काफ़ी strongly as a resistance treat किया और यहाँ से मार्केट में करेक्शन और अभी प्राइसेस यहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं 48,624। देखिए अप ट्रेंड को होल्ड करने में, इस मतलब इस पूरी रेंज को होल्ड करने में मार्केट ने तीन चार दिन का एक सेशन दिखाया और ये जो सेलिंग आई है ये सिंगल डे में आई है। तो जब मार्केट टर्न लेता है, चाहे वो अप ट्रेंड में हो डाउन ट्रेंड में, इसीलिए हमारे लिए स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक सिंगल ट्रेड हमारे सारी कैपिटल को ख़त्म कर सकता है अगर हम स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे तो। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ अगर हम देखें तो मार्केट में एक स्ट्रेंथ, थोड़ी सी करेक्शन, फिर धीरे धीरे प्राइसेस अपने आप को ऊपर होल्ड करते हैं। और यहाँ पर ये पहला एक टाइम हम देख रहे हैं इस पूरे सिनेरियो में जिसने इतनी शार्प करेक्शन दिखाई है। इससे पहले यहाँ पर एक करेक्शन ज़रूर थी इस पूरे टाइम पे, पर वो धीरे धीरे थी। ये शार्प करेक्शन आई है जिसमें मार्केट अपने आप को नीचे के लेवल्स पे होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। ये एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है।
48,605 करंट प्राइस प्राइसेस ने एक टर्न लेने की कोशिश करी है जो सिर्फ एक शुरुआत के तरीके से हम देख रहे हैं अभी। अभी ऐसा नहीं है कि मार्केट में अभी करेक्शन आई और मार्केट अब यहाँ से कोई एक अपसाइड ट्रेंड हमें दिखाने लग जाएगा। कोई भी अगर रिकवरी आती है मार्केट में तो वो सिर्फ और सिर्फ सेल ऑन राइज की सिचुएशन को इंडिकेट करेगा, इसके अलावा कुछ नहीं। मार्केट में कोई भी बड़ी स्ट्रेंथ का अभी आना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। उसका दो बड़े रीज़न है। सबसे पहला, यूएसडी आईएनआर में मार्केट नीचे के लेवल्स पे अब होल्ड होता हुआ नज़र आ रहा है, वहाँ पर भी कोई स्ट्रेंथ एकदम से नज़र नहीं आ रही। दूसरा, गोल्ड यूएसडी में भी मार्केट ने जो ऊपर के लेवल्स पे एक रेजिस्टेंस फेस किया है वहाँ से भी एक टर्न लिया है और वहाँ भी मार्केट में एक पोजिशनल सेलिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो ये दोनों रीज़न की वजह से Gold MCX में कोई भी स्ट्रेंथ का बन पाना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल रहेगा। और आगे चलते हैं एक बार डेली चार्ट्स पे, वहाँ देखते हैं कि क्या ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। प्राइसेस ने रिकवरी दिखाई, फिर प्राइसेस नीचे और यहाँ से स्ट्रेंथ और ये स्ट्रेंथ और ये एक सिंगल कैंडल स्ट्रेट नीचे की तरफ। करंट प्राइस 48,608। आगे का क्या व्यू है, किस तरीके के हम लेवल्स देख रहे हैं, उसको लेकर अब हम बात करते हैं। एक चीज़ बहुत क्लियर है कि मार्केट ने एक टर्न लिया है, इस चीज़ को इग्नोर ना करें। कोई भी अब अगर आप पोजीशन लेते हैं तो वो आपकी या तो शॉर्ट सेलिंग की हो या तो आप मार्केट को अवॉइड करें। इन दोनों में से ही आपको एक चीज़ करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव मार्केट रहेगा। अगर आप बाइंग का कोई भी कॉल लेते हैं तो आपको स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली मेंटेन करना होगा, बहुत ही छोटे-छोटे लेवल्स पर भी, क्योंकि मार्केट का कहीं भी ऐसा भी सिचुएशन आ सकती है कि मार्केट रिकवरी दिखा ही ना पाए। ठीक है, वापस चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। उन लेवल्स को अब हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए अब आने वाले टाइम में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखिए, सबसे पहला लेवल हमारे लिए रहेगा जो आ, सबसे नियरेस्ट है और कुछ स्ट्रेंथ इंडिकेट कर सकता है। देखिए, मार्केट में कोई भी स्ट्रेंथ अगर बनती है तो सबसे पहला लेवल यहाँ पर है 48,850। इसका ब्रेक होना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, पर इसके ब्रेक होने के चांसेस एक बारी को हो सकते हैं। ये ट्रेंड को नहीं बढ़ाएगा, ये इतना ज़रूर है कि मार्केट को इंट्राडे में थोड़ा सा एक स्ट्रेंथ देने की कोशिश कर सकता है। ट्रेंड में कोई चेंज नहीं आएगा। जहाँ पर मार्केट की थोड़ी सी स्ट्रेंथ बन सकती है वो ये प्राइस है 49110। जब तक प्राइस इसके ऊपर नहीं आते तब तक गोल्ड के केस में कोई भी स्ट्रेंथ का बनना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो सबसे पहला ये प्राइस है जो थोड़ा सा एक इंडिकेशन दे सकता है कि शायद प्राइस में अब एक कंसोलिडेशन बना रहेगा आने वाले आ, कुछ टाइम के लिए। ये कुछ टाइम कुछ दिन नहीं बोल रहा मैं, आ, मतलब 2-3 घंटे के लिए हो सकता है कि मार्केट शायद कुछ स्ट्रेंथ को होल्ड करने की कोशिश करे सिर्फ इंट्राडे बेसिस पे। डाउन साइड में मार्केट ने सारे लेवल्स ब्रेक कर दिए हैं, अब सिर्फ हम सपोर्ट लेवल की बात कर सकते हैं। सपोर्ट कहाँ पर है?
47,700। तो ये एक एक्सपेक्टेशन है कि ये जो करेक्शन चल रही है ये लगभग 48,000 के लेवल्स को टेस्ट कर सकती है इसी डाउन ट्रेंड में। इतना ज़रूर हो सकता है कि मार्केट को और चार पाँच दिन लग जाएं, पर 48,000 के बहुत जल्दी अचीव होने के चांसेस काफ़ी हाई हैं। तो नेक्स्ट जो मेजर सपोर्ट है 47,700, या तो इसके नीचे मार्केट होल्ड हो जाए या 47,500 ब्रेक कर दे। आप इन दोनों में थोड़ा सा एक समझना, 47,700 के नीचे मार्केट होल्ड हो रहा है और 47,500 ब्रेक नहीं कर रहा, वो भी इसी तरीके से कंसीडर करा, करा जाएगा कि मार्केट ने नेक्स्ट सपोर्ट भी ब्रेक कर दिया है, या फिर सिंगल डे में मार्केट 47,500 ब्रेक कर दे, भले ही इसके नीचे फिर सस्टेन करे या ना करे वो मैटर नहीं करेगा। 47,500 ब्रेक कर दिया तो इस प्राइस का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो इस तरीके से अब मार्केट के ये दो मेजर प्राइसेस हैं जो अभी हम देख रहे हैं। कोई भी बाइंग होल्ड करना, देखिए मैं सिर्फ आपको रिकमेंड कर सकता हूँ जो मुझे लग रहा है, आपके साथ मैं वो शेयर कर रहा हूँ। आपको आपका बाकी अपना ओपिनियन है कि आपको बाइंग करनी है नहीं करनी, पर काफ़ी रिस्की ज़रूर लग रहा है, ये मेरा ओपिनियन है। तो दोस्तों ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।